कुछ लोगों के राष्टिय अधिवेशन, राष्टिय सम्विलन, नेशनलन कन्वेंशन या पूरे देश का कोई सामोईक इखटा होने का कोई बड़ा कारिक्रम नहीं हुआ, कुछ सम्वों, कुछ लोगों के गुरुप्स का, इनको संठन कहना तो बेकार की बात होगी, क्योंकि ये सभी टुकडों में बटे हुए छोटे-छोटे गुरुप्स हैं, तो ये क्या करत हैं, इसको थोड़ा समझ लीजिए, ये अपनी एक परंपरा बना चुके हैं, यानि ये खुद जो परंपराओं को तोड़ने का काम करते हैं, इन्होंने खुद एक परंपरा बना ली है, अगस्त में, जुलाई में, बरसात के महिने में ये लोग एक जगय करते हैं, कुछ थोड़े से लोग, दो-चार लोग, उस जगय को इस हिसाथ से तैक करते हैं, कि लोगों के घुमने का मनुझन का कारेकरम हो जाए, और वहां ये लोग इखटे होकर आपस में विचार मिमर्स कर सकें, जिसको अधीवेशन का नाम देते हैं, तो जगय फिक्स होने के बाद मे इनका वहां का एकाद लोकल आदमी, वहां के पुलिसी स्टेशन में, वहां के एडमी स्टेशन में, एक अपने गुरुप के नाम पर वहां एप्लिकेशन देता है, वहां एक जगय हायर करते हैं, खुली जगय लेते हैं, या बंद लेते हैं, फिर वहां लाख रुपिया ट करने के लिए जो उस समू के पेटेंट लोग हैं जो उस समू के भक्त लोग हैं वो भक्त लोग जिनको कारे करता कहा जाता है सम्मान से कारे करता है सम्मान इतनाम कारे करता है और हमारे लिए तो भक्त है तो वो लोग जगे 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 लोगों को पकाते हैं समझ जाते हैं बड़ा टाइम रखता है एक एक व्यक्ती तीन तीन चार चार वार विजिट करता है और कहता है कि देखो सम्मेलन में चलो आप अधीवेशन में चलो और घूमने के हिसाब से चलो LTC तो मिलती है न तुमको सरकारी कर्मचारी हो तो LTC ले ले लेना तुमारा LTC का पैसा मिल जाएगा घूमना हो जाएगा और वहाँ तुमारा रहना खाना बड़ा सस्ता हो जाएगा और थोड़ा सा अधीवेशन में बैठके सीख लेना ये उसको कहा जाता है नया व्यक्ति ये सोच कर के LTC का पैसा भी मिलेगा और बच्चों का घूमना फिनना भी हो जाएगा और दिसम्बर के लास्ट में छुटियां बहुत बाकी है छुटियां पढ़ती भी है तो छुटियां लेनी भी नहीं पढ़ेंगी तो सारे काम हो जाएंगे और अधिवेशन का अधिवेशन हो जाएगा तो अधिवेशन में वो खुद उनके रिजर्वेशन कराते हैं और रिजर्वेशन करा करा कर ये तैय करते हैं कि कितने लोग आ रहे हैं वहां बाकाइदा टेंट में बहुत पैसा खर्च होता है, खाने का रफ एक इंतिजाम होता है, रफ का मतलब है कि बड़े बड़े जो भगोने हैं डेक्ची हैं उन्हें में खाना बनता है, कोई साफ सफाई का ज्यादा ध्यान नहीं रह पाता क्योंकि पैसा कम खर्च होता है तो इस टेंडर्ड मेंटें नहीं उपाता, मगर चुकि आग पर पकता है इसलिए हाईजीन होता है कोई दिक्कत ऐसी बात होती नहीं है, सोने के लिए मोशली महां टेंटों में छोटे-छोटे से कमरे बन जाते हैं, नीचे फोस पढ़ जाता है, उपर से दरिया पढ़ जा अच्छा है, होना चाहिए क्योंकि बुद्ध के समय तो 7 दिन में एक वार सन्नी पात बहुल होता था, सम्मिलन होता था, हर अपते लोग मिलते थे, और ऐसा ही सम्मिलन लगातार होता रहे, तो सारे के सारे लोग मिल जाएंगे, मगर नुकसान क्या है इससे, वो देख दरसल सभी लोग 1978 के बाद जब आमसे बनाया था साहब कासी नाम ने उसके बाद में उसी टेंड में फसे हुए हैं कोई 35 दीवेशन करता है कोई 35 कोई 40 कोई 42 और साहब कासी नाम के आंखों के सामने ही इसके कई टुकड़े हो गए और फिर बाद में बहुत सारी टुकड़े उसके हुए और सभी टुकड़ों का एक रटा-रटाया गिसा-गिसाया पैटर्न है जो फिक्स है साल में एक वार अधिवेशन करना है राष्टिय और एक एक स्टेट डेवल कर करना है चाहे इस्टेट में कितने भी लोग है यह जिलास तरिय चोटे-चोटे से करने है यह उनका कारे करने का तरीका है नौन एजिटेशनल नौन रिलिजियस ना तो वो बुद्ध धम की बात करेंगे क्योंकि वो बाम सिफ का एक पैटर्न फिक्स है चाहे बेशक बावा साब ने यह कहा है कि आपको प्रभुद भार्द बनाना है चाहे बेशक बावा साब का आधिवात मानी जाएगी नौन र लेगी तो इनफ्रमिशन देने का काम करते हैं सचे लोग है इसलिए बता देते हैं कि हम यह काम करेंगे पहले तो नौन पॉलिटिकल भी था अभी तो सभी ने अपनी अपनी पॉलिटिकल विंग भी बना ली है और कुछ-कुछ रिलिजियस भी हो गया है कुछ ने धमगा अभी इंटरनेशनल अच्छा चलता है क्योंकि इंटरनेशनल पैसा अच्छा आता है तो वह भी काम सुरूर कर दिया है और एजिटेशनल की ब्रांच भी बन गई है यानि कि सबने सब सामान रखा हुआ है मगर दिक्कत कहां है बड़ी दिल्ली जैसे शेहर के अंदर लोग एक राष्टिय दिवेसमें नहीं जाएंगे वो जो 40 टुकड़े हो गए है 1978 के बामशेफ के जो अलग लग नामों से हैं जो एकी तरह का काम करते हैं सभी कैडल लेते हैं सभी प्रक्षेशन देते हैं सभी साहब कासी नाम को अपना आदर्स मानते हैं और उनीके तरी लेता है तो वो लोग इन सो लोगों में से अलग लोगों को पटाते हैं और पकाते हैं तो दिली में मानलो जैसे सो लोग हैं जो अच्छे लोग हैं तो सो लोग 20 जिगे बढ़ जाएंगे कहीं 2, कहीं 5, कहीं 7, कहीं 10 जैसे जिसकी छंता जैसे जिसका भक्त लोगों को पट इतने आपको काम्यावी का खिताब बाकी भक्त देते हैं, बाकी लोग देते हैं, मगर नुक्सान कहां हो रहा है, एकी अइडेलोजी, एकी तरीका, एकी तरह की छुट्टी, एकी विचार, वही पुराना, घिसा, पिता तरीका, और आपने इन सौ लोगों के टुकड़े कर द अपने संध्र्णों में बंद कर दिया और ये कह दिया eights ही संध्र्ण में आपने लेना है यही संध्र्ण सबसे अच्छा है तो आप लड़ किसरे हैं और लडभा किसरे हैं तर अब जिसका नाम लेते है ए किससे लड़ और कोई भी संख्ठन का पतादीकारी जो भक्त बना घूम रहा है या जो उसका आका है ये मानने को त्यार नहीं है। वो कहता है कि जितने लोग काम करते सब अच्छा है। भई सारे लोग काम करेंगे अच्छा तब है जब सारे एक साथ करेंगे। सो लोग अगर दिली से जाने हैं, सो परिवार अगर दिली से बाहर जाने हैं या दिली में अधिविसन लगा है तो दुनिया का कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो इस बात को सही कहेगा कि सो परिवार बीस जिगे जाएं और अलग लग जाएं और दुनिया का कौन सा ऐसा व्यक्ति ह जो यह कहेगा कि अगर यह सो के सो परिवार एक जिगह जाए तब बात अच्छी है, इसको कौन मना करेगा। इसलिए जो भक्त हैं जिनको कारेकर्टा कहके सम्मानत किया जाता है, वो जागरित नहीं है, वो जागे हुए नहीं है, और नहीं वो आपको जगा रहे हैं। वो दरसल भक्त हो चुके हैं, और भक्तों का कोई अपना सैंस या अपना सैंस अफ यूमर या अपनी कोई समझ नहीं होती, जो उनका आका जो उनको कहता है, वैसा वो मानते हैं। और आका बड़ा समझदार है, आका बेकूफ नहीं है। आका इस इंदियार में है, कि और मुसीबत आए, थोड़ा सा और ये लोग दर जाएं, मर जाएं, खतम तो होई चुके हैं, फिर ये मेरे को आका मानेंगे और एक ही आका रहेगा। तो जगड़ा इन सम्में आका बनने का है, चाहे कोई हसके कहे, चाहे कोई रोके कहे, चाहे कोई मने करे, या कोई-कोई इसको कह भी दे जगड़ा इसी बात का है कि सब का आका मैं रहूंगा इसलिए इस बात से कोई मतब नहीं है कि ये जो हर शहर में इनोंने 20-20 चुकड़े लोकों के कर दिये हर गाओं में 20-20 चुकड़े कर दिये और एकी सहर में एकी दिन तीन तीन रेलिया होती हैं एकी आदमी के उपर एकी मानेवर के उपर एकी तरह के और अलग लग लोक आते हैं और अपने आकाओं की जज़ेकार करते हैं और रेलिय मनाते हैं महापुरस की तसलिए वो महापुर के माहा पुरुस के मना रहे हैं और अलग अलग मना रहे हैं कितना रोता होगा सच्चा जाया यह किसे जादा रहे अरे मूर्ख हो, ये सारे जमबाडे ही, समाज के जमबाडे हैं, इनको तोड़ के कौन सी डिग्री ले रहे हो, इनको तोड़ के कौन सा अभिवान कर रहे हो, क्योंकि ये मूर्ख लोग हैं, ये भक्त लोग हैं, इसनिए आप साथधान हो जाएए, ये जो इतने सारे अधिव अधरम में, दुस्मन की पहचान ज़्यादा कराई है, और दोस्ट की पहचान तो कभी कराई नहीं, क्योंकि अगर दोस्ट की पहचान कराई होती तो इनको सबसे मिलना पड़ता, पिर आप इसे पूच लेते, अरे भाई जब सब को दोस्त कहते हो या दोस्त बताते हो ये भी हमारा दोस्त है ये भी हमारा दोस्त है तो अलगलक्यों हो तो इस प्रेसंट का सामना ना करना पड़े इसलिए कभी दोस्त की पहचान नहीं कराई हमें साथ दुस्मन की पहचान कराई और जितना उसका शोर मचाएंगे, दुस्मन उतना है ताकत पर हो जाता है और हो गया, और दोस्त की पैचान नहीं कराईगी, क्योंकि दोस्त की पैचान कराने में तो पोल खुल जाएगी, वही सारे ही लोग जो तूटे हुए लोग हैं, वो तो सारे दोस्त हैं, तो क्या कर हैं, हमको लगाता लगाता तोड़ रहे हैं, तो इलाज क्या करें इनका, इनका इलाज यह है, कि इनके अधिवेशन में मत जाईए, क्योंकि अधिवेशन से जाने से सारे के सारे जितने भी अधिकार थे, सम्मिधान में वो चलेगे, और ये लोग हर वार नया एजंडा, हर आर्शन को बचाना है, तो आर्शन को क्या बचा और क्या बचेगा? तो उस से पहले कहते थे थे कि हमारा शोषन हो रहा है, हमें रासता लेनी है, सारे रासता चाबी है, लेली चाबी, ताला खोल लिए हुचै क्या हो गया?। ये सारी बात हैं आपके सामने हैं कि हम जैसे जैसे ये अधिवेशन और जैसे जैसे ये लाखों संख्रन इस काम कर रहे हैं, हमारा पैसा बरवाज जाता है, हमारी ताकत बरवाज जाती है, चलो पैसा और ताकत बरवाज जाए, कोई बात नहीं, मगर अधिकार सारे चले गए चुछ बच्चे खत्रे में आगे, बच्चो को करने लिए कुछ नहीं है, बच्चो की पड़ाई खत्म हो गए है, पड़ाई बहुत महंगी हो गई है, नौक्रियां जा चुकी हैं, वो ये बचा नहीं पाए, नई नौक्रियां ले नहीं पाए, जो private sector था वो बढ़ गया, सरकारी sector खतम हो गया, सारी कमपनिया बिग गई जो सरकारी की थी और उपर से दिक्कत ये है कि हमारे पास ना जमीन है, ना जाजाद है, ना हमारे पास industry है, ना factory है, कुछ हमारे पास है ने तो करेंगे क्या, तो खाएंगे क्या, अभी मौका है थोड़ा बचने का, तो इन अधिवेशन में मत जाईए, टिकेट अगर आपने रिजर्व कराबी लिया है, तो इस वार मत जाईए, और अगली वार मत जाईए, उससे क्या होगा, उससे होगा ये कि जब इनके तो ये एक साथ एकटा होने का सोचेंगे, फिर ये एक साथ एकटे होंगे, जब ये एक साथ एकटे होंगे, तो हमारा काम जो 70 साल में नहीं हुआ है, वो हो जाएगा, एक साथ एकटे होने से बात बन जाएगी, और अगर आप चले गए अधिवेशन में, तो इनकी हिम्मत बढ़ जाएगी, इनको पैसा मिल जाएगा, इनको लगेगा कि अगर हम जम्मे रहे तो लोगों तो आएदे, आते हैं हमारे पास, उनको आना पड़ेगा, तो हमी लंबी लकीर खींचेंगे, तो हमी राज करेंगे, तो हमी सब कुछ करेंगे, अरे भाई, राज करने की यह जाने, तो हमें अपने आपको बचाने के लिए, इनको सबक सिकाने के लिए, इनकी रसद काटनी होगी, इनको पैसा देना बंतरना होगा, और किसी व्यक्ति ने अगर रियर वेशन करा भी लिया है, तो इनकी अधी वेशन में ना जाए, घूम फिर के आ जाए, और अध सब जोतीवा फूले का फूट लगाते हैं, फूले सा हूँ अमेड़कर की बात करते हैं, तो यह अधी वेशन अलग अलग क्यों, यह लाखो करोड़ो रुपिया अलग अलग क्यों बरवात किया जाता है, जब इसका फाइदा ही कुछ नहीं है, एक साथ आने में परिशानी क्या, कौन से तुमारे रियर बैंक ऑफ इंडिया में बैंक खुले पड़े हैं कि तुमारे बैंक बंद हो जाएंगे अगर एक साथ आ जाओगे, कौन सा देश के तुम प्रधान मंत्री हो, जो एक साथ आने में पर तुमारी प्रधान मंत्री की स्रीट चले जाएगी, कौन इनको बार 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 ये बात बतानी पड़ेगी और इनके अधिवेसन के लिए ना, अधिवेसन में नहीं जाना, अगर आप इनके अधिवेसन में जाएंगे, इनको पैसा देंगे, तो फिर कभी भी ये खटे नहीं होंगे, और अगर ये खटे नहीं होंगे, तो आप ब onlyuation करते हैं यह दुस्मन हैं असली। निको पहचन लेजिए। बावा साब अमेर्ट करने कभी नहीं कहा था कि अलगलक संटर बनाने्अ हैं। यह बावा साब की हत्यर बावा साब का कतल हैं। उनके विचारों का कतल है। जोतीवा फुली ने कब कहा था कि अलग-अलग संटर बनाना, बावा साब ने कब कहा था, कब बुध्ध ने बहुत सारे संग बनाए, कौन से महा पर उसने संगती अलग-अलग कराई, कहां संगत अलग-अलग बैठती थी, कुई एक अधरण तो हो, इसलिए इनके जहांसे में बताईए, अपनी अकल खोलिए, ओपन यूर माइंड अपने मन को खोलिए, अपनी समझ को खोलिए, और इनके अधिवेशनों को स्टेट फारवर्ड ना कर दीजिए, और कह दीजिए कि हमसे वीदा पिपल ने मना किया हुआ है, कि एक भी पैसा नहीं देना है, इखटे होने के लिए पैसी का आउसकता नहीं है, और हमें अधिवेशन की आउसकता नहीं है, अधिवेशन में क्या करोगे, कुछ बोलके बताओगे, तो वीडियो भेज़ना हम सुन लेंगे, अगर अभी तो हमें वो वीडियो चाहिए, जिसमें ये मेसिज हो, कि सारे के सारे संग्ठन एक हो गए है, सामा जी एक हो गए है, धंमिक सारे एक हो गए है, सरकारी करमचारियों के एक हो गए है, राजनीतिक लोगों के एक हो गए है, लड़कों के दलबल के एक हो गए हैं जो आर्थिक संटरें वो एक हो गए हैं जो महिलाओं के हजारों चलने हैं वो एक हो गए हैं जो जितने मज़़ूरों के हैं वो एक हो गए हैं हमको सब एक चाहिए तब हम पैसा देंगे पैसा देने के लिए मनाई नहीं है मगर तब तक नहीं देंगे जब तक आप इखटे नहीं हो जाओ चाहें आप कुछ भी कर लो ऐसा आपको इन लोगों को बोलना है तो आपकी जान बच जाएगी तो हमारे बच्चे बच जाएगे धन्यवाद